Hello guys, welcome back on YouTube channel Star Study Point. दोस्तों, इस वीडियो हम लेकर आप सभी के लिए क्लास ट्वेल्व वालों के लिए question bank previous years last eleven years दोस्तों 2009 से लेकर 2020 तक जितने भी फिजिक्स भौतिक विज्ञान से क्वेश्चन पूछे गए हैं, जितने भी बिहार बोर्ड में अभी तक एग्जाम हुए हैं दोस्तों लास्ट अलेवन ईयर्स में टोटल ढाई सौ प्लस VVI question मैं आप लोग को बताने वाला हूं। ये सेट वन है दोस्तों, इसी तरह के यहाँ पे पांच सेट आएंगे जिसमें पचास पचास आप लोग को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और साथ में सब्जेक्टिव में मैं आप लोग को बताऊंगा दोस्तों, ठीक है। ये ढाई सौ प्लस VVI जो क्वेश्चन आने वाले हैं दोस्तों, जो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के लिए, ठीक है। तो लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। अगर आप भी क्लास ट्वेल्व के छात्र हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके, ताकि जैसे नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना दोस्तों, और सभी क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट आप इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर गूगल पे सर्च कीजिए Star Study Point dot com, वहाँ पे आप लोगों को पंद्रह पंद्रह मॉडल सेट के साथ साथ सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव और साथ में सब्जेक्टिव भी देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम छात्रों के लिए जाके आप लोग प्रैक्टिस सेट कर सकते हो, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना दोस्तों, और वीडियो को हर जगह शेयर भी कर दीजिएगा। इसी तरह के आप लोग को टोटल फाइव मॉडल सेट मैं आप लोग को दूंगा। इसी तरह से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक में टोटल ढाई सौ प्लस VVI question रहेंगे, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक आप लोग जरूर देखिएगा दोस्तों, और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखते हैं। उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं, यहाँ पे टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन हो जाइए सभी छात्र, क्योंकि टेलीग्राम पे आप लोग को यहाँ पे पीडीएफ देखने को मिलेंगे दोस्तों। ये सभी पीडीएफ मैं आप लोग को यहाँ पे सेंड कर दूंगा, तो आप टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। और इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं दोस्तों, इंस्टाग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखते हैं और बताइएगा दोस्तों पचास क्वेश्चन में आप लोग कितना जानते थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं सारे क्वेश्चन, ठीक है।
तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन पूछ रहा है कि विद्युत तीव्रता की बीमा है the dimension of electrical field intensity. यहाँ पर दोस्तों फील्ड होगा, ठीक है, फील्ड इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी का जो है डायमेंशन बताना है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर होता है दोस्तों फोर्स बटे चार्ज, और फोर्स का यूनिट होता है न्यूटन, और न्यूटन को आप लिखते हैं दोस्तों केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, और चार्ज को लिखते हैं करेंट इनटू टाइम। तो आप इसका जो डायमेंशन लिखेंगे दोस्तों तो केजी के लिए हो जाता है यम, और मीटर है डिस्टेंस है, इसका डायमेंशन होता है यल, और टाइम जो है देखिए दोस्तों यहाँ पर दो एक तीन, तो टी के पावर जो है ऊपर हो जाएगा, ऊपर लिखेंगे तो हो जाएगा माइनस थ्री, और ये करेंट है आई, ऊपर जाएगा तो हो जाएगा आई माइनस वन। तो आप इसका डायमेंशन फार्मूला देख सकते हैं, होगा M L T minus three I minus one. तो एक का सही आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि यदि दो आवेशों के बीच की दूरी दुगुनी कर दी जाए तो उनके बीच लगने वाला फोर्स हो, बल हो जाता है। तो दोस्तों फोर्स जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है चार्ज के प्रोडक्ट का, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है उसके डिस्टेंस का स्क्वायर का। अब अगर इसका डिस्टेंस दुगुना कर देते हैं तो नया जो फोर्स बनेगा दोस्तों तो वो कितना होगा, तो एफ डैश जो होगा वो होगा वन बाय इसका डिस्टेंस दुगुना करेंगे तो यह जगह फोर आर स्क्वायर, यानी पुराने फोर्स का जो है वन फोर्थ हो जाएगा। तो दो का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी, वन बाय फोर गुना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मुक्त आकाश free space dielectric of free space, तो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो है बताना है दोस्तों फ्री स्पेस, जिसको एप्सिलॉन नोट से सूचित करते हैं, तो इसका जो वैल्यू होता है होता है eight point eight five into ten के power minus twelve farad per metre. तो तीन का जो है सही आंसर होगा C, eight point eight five into ten के power minus twelve farad per metre. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक है, SI unit of electrical pole moment. तो दोस्तों पोल मोमेंट का जो है, डायपोल मोमेंट का जो है इलेक्ट्रिक एसआई यूनिट होता है वो होता है कूलम मीटर। तो चार का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए कूलम मीटर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यदि किसी खोखले चालक को धन आवेशित किया जाता है तो उसके भीतर का विभव होता है। तो देखिए दोस्तों, जब किसी आप खोखले गोले के चालक को धन आवेशित करते हैं तो उसका जो उसके भीतर का जो विभव होता है वह समरूप होता है और पॉजिटिव रहता है, ठीक है। तो पाँच का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, धनात्मक और समरूप होगा। अगर यहीं पर भीतर का इलेक्ट्रिक फील्ड पूछता दोस्तों तो, तो इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाता है शून्य जीरो, लेकिन पोटेंशियल का मान होता है और वो पोटेंशियल का वैल्यू होता है पॉजिटिव और सिमिलर, क्योंकि आप धन आवेशित कर रहे हैं खोखले गोलीय चालक को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत क्षेत्र ई और विभव वी के बीच का संबंध होता है, the relationship between electric field E and voltage V. तो इसका रिलेशन होता है दोस्तों E is equal to minus D V by D X, ठीक है। जहाँ पर निगेटिव साइन जो है इसके डायरेक्शन को बता रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल का डायरेक्शन अपोजिट होता है, इसलिए यहाँ पर निगेटिव साइन लगा है। तो सिक्स का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर A, E is equal to minus D V by D X. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वन कूलम आवेश ई एस यू यूनिट में कितना होता है। कूलम है दोस्तों एस आई यूनिट है चार्ज का, और E S U electrostatic unit होता है जो चार्ज का सी जी एस यूनिट होता है, ठीक है। तो वन कूलम जो होता है बराबर होता है थ्री गुने टेन के पावर नाइन कूलम के बराबर होता है। तो सेवन का जो है सही आंसर होगा ए थ्री इंटू टेन के power nine E S U. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि स्थिर विद्युत क्षेत्र होता है द स्टैटिक इलेक्ट्रिक फील्ड. तो स्टैटिक इलेक्ट्रिक फील्ड होता है दोस्तों वो कंजर्वेटिव रहता है, संरक्षित रहता है। तो एट का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए कंजर्वेटिव।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यदि समरूप विद्युत क्षेत्र एक्स, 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 सॉरी, विद्युत क्षेत्र एक्स अक्ष की दिशा में विद्यमान है तो सब विभव होगा। If homogeneous electric field exist in the direction of X axis then potential भी, तो इसका जो पोटेंशियल होगा दोस्तों एक्स एक्सिस के अपोजिट होगा और इसके पैरेलल में होगा, तो वाई जेड के, वाई जेड प्लेन के डायरेक्शन में होगा, ठीक है, इसका पोटेंशियल। तो नाइन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी, वाई जेड तेल की दिशा में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कूलम बल है, कूलम फोर्स, तो कूलम फोर्स जो है दोस्तों ये दो चार्जों के बीच में लगता है और ये सेंट्रिक नेचर का होता है, सेंट्रल फोर्स है। तो टेन का जो है सही आंसर होगा C, centre force, central force भी है और इलेक्ट्रिक फोर्स भी है, तो ए और बी दोनों इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जब किसी वस्तु को आवेशित किया जाता है तो उसका द्रव्यमान, when an object is charge its mass. देखिए दोस्तों, जब किसी न्यूट्रल वस्तु को अगर आप चार्ज करते हैं, चार्ज करने का मतलब यह हुआ कि बेसिकली आप इस इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र करते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो ये पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा, अगर इलेक्ट्रॉन डालेंगे तो ये निगेटिव चार्ज हो जाएगा। और इलेक्ट्रिक में दोस्त, सॉरी, इलेक्ट्रॉन में दोस्तों कुछ ना कुछ मास होता है, ठीक है, उस मास के कारण इस मास, ये पूरे मास पर, इस सब्सटेंस पर कुछ ना कुछ जरूर इफेक्ट पड़ेगा। तो इसीलिए जो है चार्ज करने पर किसी वस्तु का जो है द्रव्यमान बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। तो 11 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, बढ़ सकता है, बढ़, बढ़ या घट सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि आवेश का बीमा होता है, द डायमेंशन ऑफ चार्ज। तो चार्ज का फॉर्मूला होता है दोस्तों करेंट इनटू टाइम, और करेंट का, करेंट के लिए इसका जो है डायमेंशन होता है ए और समय का होता है टी, तो यहाँ से इसका डायमेंशन निकल जाएगा ए टी। तो 12 का सही आंसर होगा ए। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों 13 नंबर का कि समान धारिता की एन संधारित्रों को पहले समांतर क्रम में और फिर श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, तो दोनों अवस्थाओं का तुल्य धारिताओं का अनुपात है। बेसिकली यहाँ पर दोस्तों इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस का दोनों क्रम में जो है उसका रेशियो पूछ रहा है। तो सी जो है सीरीज में दोस्तों इसका जो है इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस होता है। अगर एन नंबर ऑफ कैपेसिटर दिया हो तो कैपेसिटेंस हो जाएगा सीरीज में, इसका फॉर्मूला होता है सी बाई एन, ठीक है। और ये पैरेलल में अगर जुड़ेंगे, पैरेलल में अगर एन नंबर ऑफ कैपेसिटर है, प्रत्येक का कैपेसिटेंस सी है, अगर उसका पैरेलल कॉम्बिनेशन करेंगे तो ये सीधा हो जाएगा एन सी, ठीक है।
यहाँ पर अगर रेशियो निकालेंगे दोस्तों तो रेशियो पहले किसका दिया है, समांतर क्रम का और फिर श्रेणी क्रम का। तो समांतर क्रम यानी पैरेलल का हो जाएगा एन सी और श्रेणी क्रम का होगा तो ये हो जाएगा सी बाई एन, और एन ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा दोस्तों एन स्क्वायर बाई वन, तो एन स्क्वायर। तो थर्टीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी एन स्क्वायर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी संधारित्र पर आवेश की स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक है। तो दोस्तों जो कैपेसिटर में जो स्टोर एनर्जी होता है इसका फॉर्मूला होता है E equal to half C V square. C जो है दोस्तों कैपेसिटेंस है और वी जो है पोटेंशियल है। तो फोर्टीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर A, E equal to half C V square. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि चार संधारित्र में प्रत्येक की धारिता दो माइक्रोफैराड है, एक एट माइक्रोफैराड के संधारित्र बनाने के लिए उन्हें जोड़ना होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है चार कैपेसिटर हैं, ठीक है, और प्रत्येक की कैपेसिटेंस दे दिया है टू माइक्रोफैराड और इसको बनाना है एक आठ माइक्रोफैराड। तो उसको किस श्रेणी में जोड़ेंगे, उसका कॉम्बिनेशन कैसा होगा। तो अब ये बताए थे दोस्तों कि सी सीरीज के लिए, सी पैरेलल के लिए अगर एन नंबर कैपेसिटर है तो उसका पैरेलल कॉम्बिनेशन हो जाएगा एन सी। तो देखिए एन जो है नंबर ऑफ कैपेसिटर है तो यहाँ पर नंबर ऑफ कैपेसिटर दे दिया है चार और प्रत्येक का कैपेसिटेंस है टू, यानी कि इसका जो है इसका जो पैरेलल कॉम्बिनेशन करेंगे तो आठ माइक्रोफैराड का संधारित्र ये बना देगा, ठीक है। तो फिफ्टीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, समांतर क्रम में जोड़ने पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत धारिता की बीमा होगी, बीमा है the dimension of electrical capacitance. तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है कैपेसिटेंस का ब-, यहाँ पर डायमेंशन पूछ रहा है। तो कैपेसिटेंस का जो फॉर्मूला होता है दोस्तों Q इक्वल टू होता है सी वी, यहाँ से C इक्वल टू हो जाएगा Q बाय we, ठीक है, और Q बाय we है तो आप इसका जो है लिख सकते हैं डायमेंशन निकालने के लिए V जो है फॉर्मूला होता है W बाय क्यू, तो ये हो जाएगा Q स्क्वायर बाय डब्लू। आप इसका यूनिट लिख सकते हैं। तो Q का यूनिट होता है दोस्तों I T, यानी कि I square into T square. और वर्क, वर्क का जो यूनिट होता है दोस्तों आप इसको लिखते हैं हाफ एम वी स्क्वायर, तो यानी कि K G half M V square, तो के जी मीटर स्क्वायर और सेकेंड जो है ऊपर चला जाएगा तो टी स्क्वायर ये हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसका जो है डायमेंशन हो जाएगा, ये हो जाएगा के जी पर एम एल के पावर माइनस टू और ये ऊपर जाएगा तो आई माइन आई टू और टी के पावर फोर। तो आप इसका डायमेंशन हो जाएगा दोस्तों M L minus two T के power four I minus sorry I के पावर टू। तो सोलह का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए, ये जो है कैपेसिटेंस का डायमेंशन फार्मूला होगा M minus one L minus two T के पावर फोर आई के पावर टू। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी संधारित्र की धारिता का मात्रक है, the unit of capacitance of capacitor. तो कैपेसिटर का जो कैपेसिटेंस का यूनिट होता है दोस्तों वो होता है फैराड में। तो फोर्टीन सेवनटीन का जो है सही आंसर होगा सी फैराड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी चालक की विद्युतीय व्यंजक है, तो इसका विद्युतीय व्यंजक होता है, देखिए दोस्तों Q जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है V का, और जब प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटाएंगे तो ये कांस्टेंट लगेगा और कांस्टेंट होता है C। तो ये फॉर्मूला बना देता है Q is equal to C V। यहाँ से C का जो है फॉर्मूला निकल जाएगा Q by V। तो 18 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर A, C is equal to Q by V। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है, which of the following the unit of electrical field intensity. तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का यूनिट होता है दोस्तों न्यूटन, न्यूटन पर कूलम, ठीक है, फोर्स बाय चार्ज होता है तो इसका यूनिट हो जाएगा न्यूटन पर कूलम। तो 19 का सही आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक वोल्ट पर मीटर होता है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला होता है दोस्तों minus D V by D X, और वोल्ट पोटेंशियल के लिए यूनिट होता है वोल्ट और डिस्टेंस के लिए यूनिट होता है मीटर। तो आप देख सकते हैं वोल्ट और वोल्ट पर मीटर किसका यूनिट होगा, तो होगा इलेक्ट्रिक फील्ड का, विद्युत क्षेत्र का। तो 20 का जो है सही आंसर होगा डी, विद्युतीय क्षेत्र का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि 64 समरूप बूंद बूंदे जिनमें प्रत्येक की धारिता 5 माइक्रोफैराड है मिलकर एक बड़ा बूंद बनाते हैं, तो बड़े बूंद की धारिता क्या होगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको बताना है कि बड़े बूंद का कैपेसिटेंस क्या होगा। तो इसके लिए आपको फॉर्मूला बताए थे C V by C S equal to N के पावर वन बाई थ्री होता है। सी वी जो है, सी वी जो है कैपेसिटेंस ऑफ बिग ड्रॉप और सी एस है capacitance of small drop, N जो है नंबर ऑफ ड्रॉप है और इसके पावर वन बाई थ्री है। तो बिग, बिग बिग ड्रॉप का जो है कैपेसिटेंस निकालना है तो सी वी सीधा फॉर्मूला हो जाएगा सी एस। तो सी एस कितना दिया है फाइव माइक्रोफेराड, और एन जो है दिया है दोस्तों, एन जो दिया है सिक्सटी फोर के पावर वन बाई थ्री, तो फाइव इंटू जब इसका घनमूल निकालेंगे तो ये हो जाएगा फोर, यानी कि ट्वेंटी माइक्रोफेराड जो होगा बड़े कैपेसिटर का, बड़े ड्रॉप का कैपेसिटेंस होगा, ठीक है। तो बिग ड्रॉप का जो कैपेसिटेंस हो जाएगा वो हो जाएगा बीस माइक्रोफेराड। तो ट्वेंटी वन का जो है सही आंसर होगा बी ट्वेंटी माइक्रोफेराड। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यदि गोले पर आवेश टेन माइक्रोकुलम हो तो उसकी सतह पर विद्युतीय फ्लक्स है, तो विद्युत फ्लक्स का फॉर्मूला होता है दोस्तों E is equal to sorry phi is equal to E into A cos theta. तो ई इंटू ए, तो ए जो है एरिया है, और इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला होता है दोस्तों one by four pi epsilon naught into R square into Q, ठीक है। और एरिया जो है यहाँ पर गोला है तो गोले का जो है एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से R square R square cancel हो जाएगा और one by four pi epsilon naught का जो वैल्यू होता है दोस्तों वो होता है नाइन इंटू टेन के पावर नाइन, ठीक है। और चार्ज जो दिया है कितना दे दिया है टेन माइक्रोकुलम, टेन और माइक्रो बोल रहा है तो टेन के पावर माइनस सिक्स हो जाएगा और ये इंटू फोर पाई, ठीक है। तो आप यहाँ से इसका कैलकुलेशन करेंगे तो यह हो जाएगा नौ चौके छत्तीस पाई, छत्तीस पाई, ठीक है। और ये नौ एक दस, टेन के पावर दस, उसमें से सिक्स चला जाएगा तो हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन के पावर फोर, ठीक है, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम। तो ट्वेंटी टू का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर A thirty six pi into ten के power four newton metre square पर कूलम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विद्युतीय तीव्रता का मात्रक है the unit of electric field intensity. तो इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का यूनिट होता है दोस्तों, एक यूनिट ये भी होता है वोल्ट पर मीटर। तो ट्वेंटी थ्री का जो है सही आंसर होगा बी वोल्ट पर मीटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वन स्टेट कूलम कितने कूलम के बराबर होता है? तो वन कूलम जो होता है दोस्तों थ्री इंटू टेन के पावर नाइन स्टेट कूलम के बराबर होता है। तो इसीलिए वन स्टेट कूलम जो बराबर होगा वो होगा one by three into ten के पावर माइनस नाइन कूलम के बराबर। तो ट्वेंटी फोर का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर D one by three into ten के पावर माइनस नाइन कूलम के बराबर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वन माइक्रोफेराड की धारिता वाले संधारित्र की पट्टियों के बीच वन वोल्ट का विभवांतर रखने पर आवेशित संधारित्र पर आवेश होगा। तो यहाँ पर बेसिकली कैपेसिटर पर कितना चार्ज होगा दोस्तों इसका बताना है कि कितना चार्ज होगा। तो Q equal to होता है सी वी और कैपेसिटेंस दे दिया है वन माइक्रोफेराड और पोटेंशियल दे दिया है वन वोल्ट, तो यहाँ से निकल जाएगा वन माइक्रो कूलम जो है चार्ज का मान निकल जाएगा, चार्ज का वैल्यू हो जाएगा वन माइक्रो कूलम। तो ट्वेंटी फाइव का सही आंसर होगा यहाँ पर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि डाई इलेक्ट्रिक ऑफ मेटल, तो डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है मेटल का दोस्तों इन्फिनाइट, तो ट्वेंटी सिक्स का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी इन्फिनाइट। अगला क्वेश्चन है कि वान डी ग्राफ जनरेटर एक युक्ति है जो उत्पन्न करती है, तो वान डी ग्राफ जनरेटर का यूज किया जाता है दोस्तों हाई वोल्टेज को प्रोड्यूस करने में। तो ट्वेंटी सेवन का सही आंसर होगा यहाँ पर सी, उच्च वोल्टता यानी हाई वोल्टेज। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि तीन संधारित्र जिनमें प्रत्येक की धारिता सी है श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो उनकी तुल्य धारिता है। तो यहाँ पर सी इक्विवेलेंट पूछ रहा है दोस्तों, जब उसको श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो, तो सी इक्विवेलेंट श्रेणी क्रम के लिए फॉर्मूला होता है सी बाई एन, और सी यहाँ पर कितना दिया है, कैपेसिटर कितना है, सॉरी कैपेसिटेंस सी है और नंबर ऑफ कैपेसिटर तीन है, तो सी बाई थ्री इसका सिंपल आंसर होगा। तो ट्वेंटी एट का जो है सही आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि दो समान धारिता सी वाले संधारित्र को समांतर क्रम में जोड़ने पर उसकी समतुल्य धारिता होगी, तो सी इक्विवेलेंट होगा दोस्तों समान क्रम में जोड़ने पर, समांतर क्रम में जोड़ने पर एन सी, और एन दिया है यहाँ पर दो कैपेसिटर है तो एन के जगह पर दो लिखेंगे तो सी इक्विवेलेंट हो जाएगा टू सी। तो ट्वेंटी नाइन का सही आंसर होगा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वन माइक्रोफेराड धारिता के दो संधारित्र समांतर क्रम में जुड़े हैं, इनके श्रेणी क्रम में पॉइंट फाइव माइक्रोफेराड का एक तीसरा संधारित्र जुड़ा है तो परिणामी होगा। देखिए दोस्तों पहले वन माइक्रोफेराड का जो है दो संधारित्र है तो उसको समांतर क्रम में जोड़ते हैं, तो इसका जो है सी इक्विवेलेंट हो जाएगा, वो हो जाएगा सीधा हो जाएगा टू माइक्रोफेराड, ठीक है, टू माइक्रोफेराड हो जाएगा, और एक है जीरो पॉइंट फाइव माइक्रोफेराड, इन दोनों को जो है सी इक्विवेलेंट बताना है, श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो सी इक्विवेलेंट हो जाएगा वन बाय सी इक्विवेलेंट हो जाएगा one by C equivalent is equal to one by two microfarad plus one by zero point five microfarad. इसका दशमलव उड़ाएंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों पाँच दूनी दस, यानी कि one by two, one by two plus two, तो आप इसका निकालेंगे तो हो जाएगा दो, दो दूनी चार एक फाइव बाई टू, और यहाँ से सी इक्विवेलेंट हो जाएगा Five by two by five, two by five और टू बाई फाइव जो हो जाएगा तो इसका इसमें फाइव से डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर, ठीक है, जीरो पॉइंट फोर माइक्रो फैराड। तो तीस का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर D zero point four microfarad. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ए और बी के बीच समतुल्य धारिता होगी। तो देखिए दोस्तों ये दोनों जो है पैरेलल में है और पैरेलल में जो है कैपेसिटेंस सीधा जुड़ जाता है, तो तीन दो हो जाएगा पाँच माइक्रोफैराड और ये दोनों सीरीज में आ गया और सीरीज में सी इक्विवेलेंट का फॉर्मूला होता है C one into C two plus C one plus C two, यानी कि ट्वेंटी बाई नाइन जो है इसका सी इक्विवेलेंट निकल जाएगा, तो ट्वेंटी बाई नाइन माइक्रोफैराड। तो इसका जो है सही आंसर होगा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किलोवाट घंटा मात्रक है, तो किलोवाट घंटा किसका यूनिट है दोस्तों? ये एनर्जी का, इलेक्ट्रिक एनर्जी का यूनिट होता है, ठीक है। तो थर्टी टू का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, एनर्जी का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत हीटर में जिस तत्व का व्यवहार किया जाता है वह है, तो इलेक्ट्रिक हीटर में जो एलिमेंट यूज होता है दोस्तों वो होता है नाइक्रोम। तो थर्टी थ्री का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, नाइक्रोम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विशिष्ट प्रतिरोध का प्रतिरोधता का एसआई मात्रक है, SI unit of specific resistance. तो एसपी एस सॉरी स्पेसिफिक रेसिस्टेंस का एसआई यूनिट होता है दोस्तों ओम मीटर, ठीक है। तो थर्टी फोर का जो है सही आंसर होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ओम मीटर। और ये कहाँ से आया तो आप देख सकते हैं रो फार्मूला होता है आर का, rho in R into A by L. R जो है यूनिट है, सॉरी ए रेसिस्टेंस है और एरिया है और ये लेंथ है। ले एरिया का यूनिट होता है मीटर स्क्वायर और लेंथ का होता है, लेंथ का यूनिट होता है मीटर। तो यहाँ से एक मीटर कट जाएगा तो ये हो जाएगा आर मीटर, यानी आर जो यूनिट हो गया ये हो गया ओम का, ठीक है, और ये हो गया मीटर, तो ओम मीटर जो है इसका यूनिट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत वाहक बल की बीमा है, dimension of electric electric motive force. तो ईएमएफ का यूनिट होता है दोस्तों वोल्ट, ठीक है, और वोल्ट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है डब्ल्यू बाई क्यू। तो आप यहाँ से इसका डायमेंशन निकाल सकते हैं। और डब्ल्यू के लिए जो है इसका यूनिट होता है हाफ एम वी स्क्वायर, यानी कि K G metre square per second square, और क्यू के लिए होता है I T. तो आप इसका डायमेंशन लिखेंगे तो हो जाएगा एम एल टू, और यहाँ से दो टाइम यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, तो टी माइनस थ्री और ये जो है आई ऊपर हो जाएगा तो ये हो जाएगा M L two T minus three I minus one. और करंट का जो है दोस्तों कभी कल इसका डायमेंशन में ए भी लिख सक, ए भी लिखते हैं। तो थर्टी फाइव का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर D M L two T minus three I minus one या ए माइनस वन, ये जो है एम्पियर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वन फराडे बराबर होता है, तो वन फराडे कितने कुलम के बराबर होता है दोस्तों, वो होता है छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलम के बराबर। तो थर्टी सिक्स का सही आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत परिपथ का शक्ति होती है पावर ऑफ इलेक्ट्रिकल सर्किट। तो इलेक्ट्रिक सर्किट का पावर होता है दोस्तों V P is equal to V square by R. तो यहाँ पर दोस्तों थर्टी सेवन का सही आंसर होगा सी होगा दोस्तों, यहाँ पर जो है वी स्क्वायर होगा बाय आर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि 60 वाट तथा 40 वाट के दो बल्ब यदि श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए तो उसकी सम्मिलित शक्ति होगा। तो P जो है टोटल हो जाएगा दोस्तों, इसका कैलकुलेशन होता है कैपेसिटर की तरह, ठीक है। जिस तरह से उसको श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं उसी तरह से जो है इसका श्रेणी क्रम में उसी तरह का जो है कैलकुलेशन होगा यहाँ पर। तो अगर P टोटल अगर श्रेणी क्रम में लिखेंगे, श्रेणी सीरीज में, श्रेणी क्रम में जोड़ने पर इसका सीधा फॉर्मूला होता है P one into P two plus P one plus P two, ठीक है। तो पी वन कितना है sixty into forty plus sixty plus forty, तो यहाँ से हो जाएगा ट्वेंटी फोर डबल जीरो, यहाँ से हंड्रेड, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर वाट। जब इसको आप श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो इक्विवेलेंट जो पावर निकलेगा वो निकलेगा ट्वेंटी फोर वाट का। तो थर्टी एट का सही आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि परिपथ का गुण जो विद्युतीय ऊर्जा को ताप में बदलता है कहलाता है। Property of circuit that convert electrical energy into heat, जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को हीट में कन्वर्ट करता है दोस्तों वो रेसिस्टेंस होता है। तो थर्टी नाइन का सही आंसर होगा यहाँ पर ए रेसिस्टेंस। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी विद्युत परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को, फिर से वही क्वेश्चन रिपीट हो गया दोस्तों, इसका भी आंसर हो जाएगा प्रतिरोध। तो फोर्टी का जो है सही आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक विद्युत परिपथ में विभवांतर मापा जाता है, तो पोटेंशियल डिफरेंस जो है दोस्तों मापा जाता है वोल्ट में, वोल्ट यूनिट में। तो फोर्टी वन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी वोल्ट में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि व्हीट स्टोन ब्रिज का उपयोग होता है, तो व्हीट स्टोन ब्रिज का यूज करते हैं दोस्तों रेसिस्टेंस को मापने के लिए। तो यहाँ पर जो है फोर्टी टू का जो है सही आंसर होगा सी, उच्च एवं अल्प दोनों ही प्रतिरोध को मापने में।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि फाइव ओम प्रतिरोध के एक तार से जिसका विभवांतर सेवन वोल्ट है तो 20 मिनट तक धारा प्रवाहित होती है तो उत्पन्न ऊष्मा होगा। तो इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों H is equal to V square by V square into T by four point two into R. V का वैल्यू दे दिया है दोस्तों सेवन वोल्ट, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा उनचास, और टाइम कितना दे दिया है ट्वेंटी मिनट, और मिनट को सेकेंड में बदलेंगे तो इसको साठ से गुना कर देंगे फोर पॉइंट टू, ठीक है, और रेसिस्टेंस कितना है फाइव ओम। जब आप इसका कैलकुलेशन करेंगे तो ये ऊपर जाएगा सात सत्ते उनचास, और यहाँ से जो है सॉरी सात छः सात सत्ते उनचास सात, और ये होगा छः, और यहाँ से छः दहन के साठ और पाँच सौ के बीस यानी सात सौ के अट्ठाईस, अट्ठाईस पे डबल जीरो हो जाएगा, अट्ठाईस सौ कैलोरी जो है उष्मा उत्पन्न होगा। तो फोर्टी थ्री का जो है दोस्तों सही आंसर होगा डी, अट्ठाईस सौ कैलोरी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध होता है, तो हेल्दी ह्यूमन का दोस्तों इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस जो होता है वो पचास हज़ार ओम के बराबर होता है। तो फोर्टी फोर का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए, पचास हज़ार ओम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी चालक के संवाहक वेग का आरोपित इलेक्ट्रिक फील्ड में क्या संबंध है, तो इसके बीच है दोस्तों डायरेक्टली इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, सॉरी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो फोर्टी फाइव का सही आंसर होगा B, D V directly proportional to electric field. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है तो specific resistance of conductor increase. जब दोस्तों टेम्परेचर को बढ़ाएंगे तो कंडक्टर का जो है स्पेसिफिक रेसिस्टेंस इंक्रीज कर जाता है। तो 46 का जो है सही आंसर होगा ए, तापमान बढ़ाने से, टेम्परेचर को बढ़ाने से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि आदर्श आमीटर का प्रतिरोध होता है, तो जो आइडियल आमीटर होता है दोस्तों उसका रेसिस्टेंस जीरो होता है। तो 47 का जो है सही आंसर होगा ए, शून्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पीएन संधि का डायोड उपयोग होता है, तो पीएन डायोड का यूज होता है दोस्तों एम्पलीफायर के रूप में, प्रवर्धक के रूप में। तो 48 का सही आंसर होगा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि संलग्न चित्रों में तुल्य प्रतिरोध होगा। तो देखिए दोस्तों ये जो है ये Wheatstone balance, balance wheat bridge का जो है फ्लो करता है, यानी कि पी बाई क्यू, अगर पी इसको मान लिया क्यू इसको आर इसको एस इसको, तो P by Q equal to R by S है, ठीक है। जब बैलेंस व्हीट स्टोन ब्रिज होता है तो बीच वाला रेसिस्टेंस का कोई वैल्यू नहीं होता है, नेगलेजिबल हो जाता है। तो इस स्थिति में जो इसका इक्विवेलेंट रेसिस्टेंट निकल जाएगा तो वो निकल जाएगा पाँच चार, ये दोनों सिंपल सीरीज में जुड़ जाएगा, ये दोनों सीरीज में और एक दूसरे का पैरेलल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पाँच चार नाइन और ये हो जाएगा दस प्लस आठ अठारह, तो आर इक्विवेलेंट हो जाएगा nine into eighteen plus nine plus eighteen, ठीक है, क्योंकि एक दूसरे में पैरेलल में हो जाएगा। तो यहाँ से नाइन इंटू एटीन और ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, तो नाइन टिया नाइन थ्री जा हो जाएगा ट्वेंटी सेवन और तीन छक्के अट्ठारह, तो यहाँ से जो है इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकल जाएगा, वो निकल जाएगा सिक्स ओम। तो फोर्टी नाइन का सही आंसर होगा ए सिक्स ओम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। लास्ट क्वेश्चन है कि सेल का विद्युत वाहक बल मापा जा सकता है। जो ईएमएफ मापते हैं दोस्तों सेल का, उसको मापते हैं पोटेंशियोमीटर के द्वारा, विभव मापी के द्वारा। तो 50 का जो है सही आंसर होगा डी, विभव मापी द्वारा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और ये वीडियो को आप अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए, ठीक है। यहाँ तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।